anuradha choudhary हमारे साथ हैं। शादी के बाद घर पहुंची अनुराधा। अनुराधा जी, शादी के बाद जेल में मिठाई बांटी गई थी शादी की खुशी में।
हाँ जी, जो तिहाड़ जेल है वहाँ कैंटीन है और वहाँ पे कुछ मिठाइयाँ मतलब रूटीन में मिलती हैं, तो वहाँ पे उन्होंने अपने कैंटीन खाते से, अकाउंट से उन्होंने मिठाइयाँ मंगवा के थोड़ी बहुत बंटवाई थी, जितना भी उनकी लिमिट थी उसमें।
लिमिट के अनुसार वहाँ पर खुशी में मिठाई बांटी गई थी।
हाँ जी, बिल्कुल, जितना उनका लिमिट था उसमें उन्होंने परचेज़ की है मिठाई और उन्होंने बांटी है मिठाइयाँ।
संदीप शादी के बाद जेल में गए, उस रात क्या निराश थे, वे निराश लग रहे थे?
नहीं नहीं, निराशा जैसी कोई बात नहीं है। ये चीज़ें हमारे लिए नॉर्मल हैं, हम कोई पहली बार फेस नहीं कर रहे और हमें पता है कि स्ट्रगल और संघर्ष अभी बहुत लंबा है, ये तो शुरुआत है, तो निराशा जैसी कोई चीज़ नहीं है।
क्योंकि ये सब सोचते हैं कि शादी का दिन सबसे खुशी का दिन होता है, एक पवित्र बंधन में बांधते हैं एक लड़का और लड़की। उसके बाद अगर शादी के बाद वे फिर जेल गए हैं कि सोचता कि गृह प्रवेश घर जाता मैं अच्छे तरीके से, कहीं ना कहीं निराशा तो है।
नहीं, निराशा बिल्कुल नहीं है। हमारी शादी हुई और वो भी बहुत अच्छे तरीके से, शांति से और सभी रीति रिवाज मैक्सिमम जो ज़रूरी थे वो रीति रिवाज से हुई, तो वो हमारे लिए एक ग्रेट अचीवमेंट है। हमारा सपना था जो पूरा हुआ और गृह प्रवेश का सपना उनकी माँ का है, जिसके लिए हम संघर्ष करेंगे। कोर्ट, मैं उम्मीद करती हूँ कोर्ट और प्रशासन सपोर्ट करेगा और एक माँ की भावनाओं को समझेगा। तो निराशा नहीं है, आधा सपना पूरा हुआ है, आधा बाकी है जिसके लिए संघर्ष करना है, तो हम लोग कहीं भी निराश नहीं है, खुश हैं।
संदीप से बातचीत होती हो आपकी, कभी मुलाकात हुई हो कि उसकी रूटीन क्या रहती है, दिनचर्या क्या रहती है?
मुलाकात तो जेल के अंदर नहीं होती है, मैं नहीं जाती हूँ मिलने, एसटीडी से बात होती है। और रूटीन तो मुझे भी थोड़ा बहुत पता है क्योंकि मैं खुद जेल में रही हूँ, तो वही नॉर्मल रूटीन होता है कि वो करीब नौ, आठ नौ बजे तक उठते हैं, देन नहा धो के एक्सरसाइज करना, योगा मेडिटेशन वगैरह करना, देन फिर उसके बाद में बुक्स वगैरह पढ़ना, न्यूज़पेपर, फिर दोपहर में थोड़ा सा लेट लेना या कुछ और चीज़ें जो उनको पसंद है खेलना या कुछ लोगों के साथ में बात करना, और फिर शाम को चाय वाय या कॉफ़ी, और बस ऐसी चीज़ें चलती है। मतलब रूटीन नॉर्मल ही रहता है, कुछ खास नहीं है।
किस जेल में बंद है अभी संदीप इस टाइम की बात करें तो?
वो तिहाड़ की, तिहाड़ जेल नंबर पंद्रह में बंद है, मंडोली।
क्या कभी मुलाकात किसी रूम में हुई हो, किसी रूम में मुलाकात होती है, कभी मिलने गए हो आप?
नहीं, मैं कभी भी मिलने नहीं गई हूँ आज तक जेल में, कभी भी नहीं।
अब शादी के बाद लगातार मेहमान है, आसपास के लोग आपसे मिलने आ रहे हैं, गृह प्रवेश को लेकर आप भी चिंता में हो कि गृह प्रवेश कब तक होगा, पुलिस कब तक जिस तरह से पैरोल रोकी गई है, शादी के दिन ही एकदम अचानक उसको रोका गया।
हाँ, गेस्ट वगैरह आ रहे हैं और गृह प्रवेश अभी रुका हुआ है, लेकिन I think there is will there is a way. तो हम निराश नहीं हैं, वेट कर रहे हैं कोर्ट का जो डिसाइड वो डिसाइड करेंगे, डिसीजन लेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि वो हमें गृह प्रवेश की परमिशन देंगे।
तब तक आप जो संदीप के चाचा के मकान में रहोगे, उस घर में संदीप के घर में प्रवेश नहीं करोगे जब तक पैरोल नहीं मिलती है।
नहीं, पैरोल नहीं मिलती उससे पहले प्रवेश कैसे किया जा सकता है, क्योंकि शादी के बाद में जो दूल्हा दुल्हन है वो एक साथ पैर अंदर रखते हैं, तो गृह प्रवेश तो दूल्हे के साथ, हस्बैंड के साथ ही होगा ना। तो मैं वेट कर रही हूँ पैरोल का।
देखिए, हमारे साथ अनुराधा थी, इनका कहना कि मैं अभी <clears throat> इंतज़ार कर रही हूँ कि कोर्ट का डिसीजन आए और पैरोल मिले ताकि हम दोनों इकट्ठा होकर घर गृह प्रवेश कर सके।